Hello friends, welcome back to my channel smile openly with doctor Poonam. दांत हमारे शरीर का बहुत ही अहम हिस्सा होता है, जिसको मोस्टली लोग नज़रअंदाज करते हैं, लेकिन हम जो भी कुछ खाते हैं वो हमारे पूरे शरीर पे इफ़ेक्ट करता है। अगर हम अच्छे से दांतों से चबा के नहीं खा पाएंगे, अगर हमारे दांत वीक होएंगे तो उसकी वजह से हमारा डाइजेशन में भी प्रॉब्लम होएगी। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उस वो भी वर्क अच्छे से नहीं कर पाएगा, क्योंकि हमारे शरीर की जो मैकेनिज़्म है वो उस पर काम करती है। लेकिन अगर हमने अच्छे से अगर हम अच्छे से चबा के हमारे दांतों से खाएंगे तो इससे क्या होएगा, हमारा पूरा जो शरीर है वो हेल्दी रहेगा और स्वस्थ रहेगा। तो मैं आज के इस वीडियो के थ्रू दांतों को मजबूत और हेल्दी रखने के कुछ तरीके बताने जा रही हूँ, जो हर एक इंसान को जानना बहुत ज़रूरी है और अपने डेली जो रूटीन है उसमें इसका इस्तेमाल करना ज़रूरी है, ताकि आपके दांत है वो बहुत मजबूत रहे और आप अच्छे से खाने को चबा के खा सकें। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिएगा, ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। अब शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले जो दांतों को हेल्दी और मजबूत बनाए रखने का जो तरीका है वो बहुत ही सालों से, मतलब ये मानो कि आप हज़ारों सालों से हमारे पूर्वज है वो उसको करते आ रहे हैं। अब तो रिसर्च में भी ये साबित हो चुका है कि इससे हमारे दांतों को बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। वो है ऑयल पुलिंग। अब मैंने अपने अलग से वीडियो भी बना रखा ऑयल पुलिंग पे, और मेरे बहुत सारे वीडियोस में मैं ऑयल पुलिंग के बारे में बताती हूँ दांतों को हेल्दी और स्वस्थ रखने के लिए। तो इसमें भी हम जान लेते हैं कि ऑयल पुलिंग होती क्या है और इसको कैसे करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, नारियल का तेल या फिर तिल्ली का तेल, इनमें से कोई भी तेल ले सकते हो आप। और इसको एक कप, एक चम्मच ले लीजिए या दो चम्मच ले लीजिए, उसको अपने मुंह में अच्छे से लगाइए और चारों ओर घुमाइए। और कम से कम ये जो प्रोसीजर आप 10 से 15 मिनट तक कीजिए। इसको रेगुलर सुबह सुबह, मतलब जैसे ही आप सुबह उठते हो उस टाइम अगर रेगुलर आप करते हो तो इससे आपके जितने भी बैक्टीरिया होते हैं मुंह के वो सारे नष्ट होते हैं, डिस्ट्रॉय होते हैं। तो ऑयल पुलिंग करने से आपके दांत मजबूत बनते हैं, साथ ही अगर आपके मुंह से दुर्गंध आती है वो भी दूर होती है, आपके मसूड़ों में कोई इन्फेक्शन है वो भी ठीक होता है और कैविटी होने के चांसेस आपके बहुत कम हो जाते हैं। तो रेगुलर ऑयल पुलिंग करने से बहुत सारा बेनिफिट होता है। इसके अलावा नमक, यानी कि गुनगुने पानी में अगर हम नमक डाल के रोज़ाना कुल्ले करें तो ये एक नेचुरल एंटीबायोटिक का काम करता है, क्योंकि नमक एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीबैक्टीरियल गुण होता है, जो हमारे माउथ के जो बैक्टीरिया होते हैं, जो अनवांटेड बैक्टीरिया होते हैं, जो हमारे दांतों और मसूड़ों को नुकसान पहुंचाते हैं, उनको डिस्ट्रॉय करने का काम करता है। इसलिए आपको रोज़ाना दिन में दो बार गुनगुने पानी में एक गिलास गुनगुना पानी लीजिए और उसमें एक चम्मच नमक डाल के उससे कुल्ले कीजिए।
ऐसा अगर आप रोज़ाना करते हो, खाना खाने के बाद कर सकते हो, जब आपको टाइम मिले तब कीजिए, लेकिन ये ज़रूर कीजिए। ऐसा करने से आपके दांत है हेल्दी रहेंगे और मजबूत होंगे। अगर मसूड़ों की कोई इन्फेक्शन है, कोई घाव हो गया है माउथ में, वो भी ठीक होता है। और साथ ही आपके एक माउथ वॉश, जो नेचुरल माउथ वॉश होता है, उसका भी ये काम करता है, गुनगुने पानी में नमक डाल के कुल्ले करना। ये आपको रेगुलर करना है अपने दांतों को हेल्दी बनाने के लिए। इसके अलावा है क्लोव ऑयल, यानी कि लौंग का तेल। लौंग और लौंग का तेल हमारे दांतों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अगर हमारे दांत में कोई केविटी है, दांतों में दर्द है, तो अगर हम लौंग लगाते हैं या लौंग का तेल लगाते हैं तो उससे ठीक होता है। अगर आपके सेंसिटिविटी की प्रॉब्लम है तो भी इससे आपको काफ़ी बेनिफिट होएगा। लेकिन आपको कैसे यूज़ करना है, आपको आ, मार्केट में इजीली मिल जाता है क्लोव ऑयल, आपको लेके आना है और कॉटन में थोड़ा सा क्लोव ऑयल डालना है और अच्छे से अपने मसा दांतों पे लगाना है। जो दांत दर्द करे उस पर लगा सकते हो, सभी दांतों और मसूड़ों पे लगाइए। इससे आपके दांतों में जितने भी इन्फेक्शन है वो ठीक होता है और अगर कहीं किसी भी रीज़न की वजह से दर्द और सेंसिटिविटी है वो भी कम होती है। आप चाहो तो इस ऑयल को अपने मतलब दो या तीन ड्रॉप अपने फिंगर पे लगाइए और इससे अच्छे से मसाज कीजिए, उससे भी आपको काफ़ी बेनिफिट होगा। तो क्लोव ऑयल भी आपके दांतों को हेल्दी और मजबूत बनाने के लिए बहुत अच्छा तरीका होता है। इसके अलावा है कैल्शियम। कैल्शियम हमारे दांतों को मजबूत बनाता है, लेकिन अगर किसी को कैल्शियम डेफिशिएंसी है तो उसकी वजह से दांत है वो हिलने लग सकते हैं और दांत है वो वीक हो जाते हैं। तो कैल्शियम जिन डेयरी प्रोडक्ट, अगर दूध, दही, पनीर, अगर आप इन चीज़ों का सेवन करते हो तो इससे आपकी कैल्शियम डेफिशिएंसी ठीक होती है। तो आपको रेगुलर अपने डाइट में कैल्शियम वाली चीज़ों को शामिल करना है। साथ ही अगर डाइट से भी आपकी कैल्शियम डेफिशिएंसी ठीक नहीं होती है, कैल्शियम आपको अच्छे से नहीं मिल पाता है, तो आप सप्लीमेंट भी ले सकते हो। बहुत सारे मार्केट में अवेलेबल है, कैल्शियम सप्लीमेंट्स मिलते हैं टेबलेट फॉर्म में, आप चाहो तो वो ले सकते हो और चाहो तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके भी कैल्शियम स्टार्ट कर सकते हो। तो ये भी आपके दांतों को हेल्दी और मजबूत बनाता है। इसके अलावा आपको अपने डाइट में फ्रूट्स, फ्रूट्स में मोस्टली आप चाहो तो एप्पल, दिन में एक एप्पल अगर आप रोज़ खाते हो तो आपके दांत है वो मजबूत बनते हैं। साथ ही आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि एक एप्पल खाने से डॉक्टर, मतलब one apple keep away from doctor, तो डॉक्टर से आपको दूर रखता है एप्पल। तो ये सिर्फ आपके दांतों के लिए ही नहीं है, आपकी पूरी ओवरऑल बॉडी में भी इससे बहुत फ़ायदेमंद है। मतलब, मतलब अगर आपके हार्ट में कोई इन्फेक्शन है या डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम है तो भी अगर आप एप्पल खाते हो तो इससे काफ़ी आपको फ़ायदा होता है। तो अपनी डाइट में एप्पल को ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। ये तो कुछ चीज़ें हैं जिनका इस्तेमाल करके आप दांतों को हेल्दी और मजबूत बना सकते हो। इसके अलावा कुछ डेंटल टिप्स होती है, जैसे कि दिन में दो बार सोने से पहले, रात को सोने से पहले ब्रश ज़रूर कीजिएगा। अगर आप दिन में दो बार सॉफ्ट ब्रिस्टल वाले ब्रश से ब्रश करते हो तो आपके दांत हैं वो हमेशा स्वस्थ रहते हैं।
साथ ही कुछ भी खाते हो, जैसे कि आपने चॉकलेट्स, मीठा, स्वीट्स यानी कोई भी खाना खाया है, खाने के तुरंत बाद आप कुल्ला कीजिए, गार्गल कीजिए। उससे आपके खाने में जितने भी दांतों में खाना फंसा हुआ है वो निकल जाएगा और आपके कोई भी इन्फेक्शन नहीं होएगा। इसके अलावा हर सिक्स मंथ्स में एक बार डेंटल विजिट ज़रूर कीजिए, ताकि अगर आपके दांत में कोई भी छोटा मोटा इन्फेक्शन होने वाला है तो वो डॉक्टर आपको समझा के बता के आ, मतलब कंसल्ट करोगे तो वो आपको बताएंगे कि ये ये प्रॉब्लम है, तो बढ़ेगी नहीं आपका दांत का इश्यू और आपके दांत है वो हेल्दी रहेंगे। तो ये है आज का टॉपिक। I hope आपको ये पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.